एक, दो, तीन, चार आश्चनी है कल इतवार पाँच, छे, साथ, आठ याद करूंगी सारा पाठ इसके आगे नौ और दर्स हो गल गिंती पूरी बर्स अरे, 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 आज ये रूम कितना सुन्दर लग रहा है लेकिन ये क्या, सारे बच्चे इतने बिजी क्यों लग रहे है कोई मेरी कविता ही नहीं सुनता है, है, लगता है पता लगा नहीं पड़ेगा हर टेबल पर कुछ न कुछ सजा हुआ है अरे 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 ये सुन्दर सुन्दर चार्ट बनाकर सब बच्चे क्या कर रहे हैं अरे ये तु मैंने देखा ही नहीं ये सेल्फी स्टैंड कितना सुन्दर है भई सब बच्चे कितनी खुशी के साथ सेल्फी ले रहे हैं आपर वो भी अपने मम्मी पापा के साथ मुझे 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 थोड़ा डर लग रहा है अरे चिंकी क्या हुआ तुम इतना डर के मारे क्यों काप रही हो अरे पिंकी मुझे मुझे बड़ा डर लग रहा है कहीं ये हिरन मुझे सींग न मार दे अरे चिंकी डरने की कोई बात नहीं है ये तो पेपर मार्क्स हैं जो की हमारी संगीता मैम ने बनाए हैं बच्चों को कहानी पढ़ाने के लिए तुम कितनी भुलक कर हो चिंकी याद है पिछले हफ़ते मैम ने बताया था कि हमारे विद्याले में बाल दिवस के दिन टीलम मेला लगेगा ये बाल दिवस क्या होता है पिंकी अरे तुम्हे बाल दिवस नहीं पता बाल दिवस का मतलब है बच्चों का दिन इस दिन हमारे प्रथम प्रधान मंतरी चाचा नहरू जी का जनम दिन होता है चाचा नहरू बच्चों से बहुत प्यार करते थे इसलिए उनके जन दिन को पाल दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस दिन बच्चों को गिफ्ट भी मिलते हैं अरे पिंकी क्या हम लोगों को भी गिफ्ट मिलेंगे बिलकुल मिलेंगे तो चलो जल्दी से संगीता मैम के आने से पहले हम लोग यूनिफॉर्म पहन के आते हैं चलो भागो जल्दी चलो कही दिर न हो जाए हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल बिजी ब्रश मैं हूँ संगीता आवस्थी फ्रेंट्स उम्मीद करती हूँ कि चिंकी और पिंकी ने आपको जादा परिशान नहीं किया होगा और अगर किया हो तो आप कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करकी पता सकते हैं फ्रेंट्स 14 नवंबर यानी बाल दिवस के दिन हमारे प्राइमरी स्कूल कूपा देवर में एक टीलम मेला का आयोजन किया गया है जिसमें मेरे बच्चों मेरे स्टाफ और मेरे द्वारा बनाए गए कुछ टीलम को एक्जिबिट किया गया है तो फ्रेंट्स देर किस बात किये चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ मोटिवेशनल कोट्स को इंक्लूट किया है और यह बहुत ही जादा इंस्पाइरिंग है जिसको देखने के बाद हम अपने दिन की शुरुवात करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम बच्चों को हर दिन कुछ ना कुछ नया सिखाएं और कुछ ना कुछ बेटर करने के लिए मोटिवेट करें फ्रेंट्स उसके बाद यह सबसे अमेजिंग चीज है यहां का एक सेलफी स्टैंड जो कि हमने बाल दिवस पर स्पेशली बच्चों के लिए बनाया था और उनके पेरेंट्स के लिए जो कि इस एक्जिवेशन को देखने के लिए आ रहे थे बहुत सारे पेरेंट्स ने अपने बच्चों के साथ यहां पे सेलफी ली है इसके बाद मूव करते हैं हम पपेट्स एंड पेपर मास्क थी तरफ और इसमें देखिए बहुत सारे मैंने पेपर पपेट्स बनाये हुए हैं जिनके तुरू हम बच्चों को बहुत ही मज़े से सिखा सकते हैं ये सॉक्स पपेट हैं इनसे तो आप मिली चुके हैं चिंकी और पिंकी दोनों की दोनों बहुत ही ज़्यादा शैतान बच्चियां हैं इसके बाद हम मूव करेंगे यहाँ पे फिंगर पपेट्स की तरफ और इसमें मैंने बतरफलाई बनाई यह यह देख सकते हैं यह दो जोकर बनाएं यह पेपर और स्ट्रॉक्स से मने हुए हैं और इनको आप मूव भी कर सकते हैं फ्रेंट्स इस तरह की जो पपेट्स होते हैं वो हमारी स्टोरी टेलिंग के लिए और स्टोरी को एक्सपेंड करने के लिए बहुत ही जादा हेलफुल रहते हैं डक्स के बाद आप ये रैबिट देख सकते हैं कितना जादा ब्योड़फुल लग रहा है ये मैंने दो बनाए हैं इसके बाद आप ये माउस देख सकते हैं इनको भी बनाना काफी एजी है पेपर कोन बना कर आप इसको बना सकते हैं पेपर फिश ये बनी हुई है और कैटर पिलर आप देख सकते हैं इसके बाद ये पेपर बर्ड्स हैं ये मैंने दो बर्ड्स तो अच्छे से सीखते हैं प्रैंट्स यह सामने जो आप ट्री देख रहे हैं इसमें लीफ का कोलाज बनाया है बच्चोंने और पानी देते हुए दिखाया है कि व्रक्ष को अगर हम पानी दें तो वह हरा हो सकता है इसके बाद आप देखिए यहां पर अपॉजिट वर्ड क आप पर अप्र बच्छों कर दिया है और इसके बाद को बच्चोंéric बना bén इन बर्तन को फ्रेंट्स किचन से रिलेटिड बहुत सारे बर्तन बच्चों ने बनाये हैं यह देख सकते हैं आप यहां पर और यह सारे बर्तन क्लास 2, 3 और 4 के बच्चों ने बनाये हुए हैं आप देख सकते हैं गैस, सिलेंडर, चूला, चक्की, और स्पून आपको बहु बच्चों ने बनाया हुआ है आप देख सकते हैं तो फ्रेंड आप इमेजिन कर सकते हैं अपनी छोटी छोटी उंगलिओं से कितने सुंदर आकार दिये हैं बच्चों ने इन वर्तनों को इसके बाद आप देख सकते हैं इस globe को मैंने reuse किया है और इसको भी एक TLM में convert कर दिय जिसके उपर मैंने लिखा है together we can save the planet और इसके बाद आप देख सकते हैं यह हमारा एक portion और complete हो जाता है यहां पे इसके बाद मूब करते हैं हम अपने एक वचन बहु वचन की तरफ जिसमें हम बच्चों को singular और plural के बारे में बताते हैं तो cards open करने के बाद हमें plural का पता चलता इसके बाद देखिए आकरतियों की पहचान के लिए यहां पे एक जोकर बनाया गया है जिसको cable shapes से बनाया गया है और बच्चे shapes का नाम बताते हैं इसके बाद alphabet को सिखाने के लिए यह TLM का यूज किया गया है आप देख सकते हैं इसमें हम capital और small letters को बच्चों को बताते है इसके बाद देखिए फ्रेंट्स magic words के लिए एक chart बनाया गया है और इसमें magic words को use करके हम कैसे अपनी life को easy बना सकते हैं इसमें बताया गया है इसके बाद numbers और spellings के लिए यह chart बनाया गया है आप देख सकते हैं और इसके बाद हम move करेंगे अपने solar system की तरफ friends इस solar system को मैंन पेंट किया हैस वुडन ब्लैक बोर्ड पर क्योंकि यह ब्लैक बोर्ड एक गम वेस्ट था और यूजलस था क्योंकि और रहले हमारे यहां सारे रूम में अच्छे-खासे ब्लैक बोर्ड हैं तो हमें इसकी जरूरत नहीं दीं तो मैंने इसको reuse करके इसको एक TLM के रूप में convert कर दिया और अब इससे हम बच्चों को अच्छे से solar system को बता सकते हैं इसके बाद देखिए इस chart में स्वर को हम मातरा के रूप में कैसे जानते हैं इसको बताया गया है इसके बाद देखिए यह sunflower को जो की बच्चों ने बनाया है यहाँ पर लगा हुआ देख सकते हैं next chart में आप देख सकते हैं कि किस तरह से plants के parts को बताया गया है friends इसके बाद आप देख सकते हैं read and count में इस chart में बताया गया है कि किस तरह से हम पहले deserts को यानि numbers को read करेंगे और उतनी ही sticks को count करके हम उस pouch में insert कर देंगे तो यह बहुत ही अच्छा chart बना हुआ है आप देख सकते हैं इसके बाद next हम देखेंगे parts of speech के बारे में जिसमें हिंदी में बताया गया है कि संग्या सर्वनाम आदी के बारे में बताया गया है इसके बाद हम देखेंगे यह एक कविता है जिसको बच्चे ने बहुत ही beautifully बनाया है तो इसमें आपने यह कविता सुनी भी होगी कि हटकर बैठा चांद एक दिन माता से या बोला और सिल्वा दो मा मुझे उनका मोटा एक जिंगोला इसके बाद next चार्ट हम देखेंगे कि हम how are you का answer कैसे देते हैं उसको कैसे reply करते हैं क्या responses होते हैं इसको हम बच्चों को बताते हैं इसके बाद देखिए यह कविता बहुत ही अच्छी है जिसको बच्चे ने बहुत ही beautifully लिखा है कि अब यह चिडिया कहा रहेगी उसके बाद आप यह कमल का फूल देख सकते हैं बच्चों की creativity आप इसमें देख सकते हैं इसके बाद देखिए evening और morning के time को इसमें बताया गया है बहुत ही beautifully हम इस पे बच्चों की creativity को display कर सकते हैं तो हमारे school में time to time drawing के competitions होते रहते हैं तो उनको display करने के लिए इस display board का हम लोग use करते हैं इसके बाद देख सकते हैं road safety rules के लिए किन-किन science का use होता है कौन-कौन सी चीजों को समझने की हमें जरूरत है जबकि हम travel कर रहे हों तो उसके लिए यहाँ पे एक छोटा सा model बनाया गया है और अगर आप इसको deeply समझना चाहते हैं तो इसके लिए channel पर एक और भी मैंने video बनाया था बहुत पहले वो पूरे classroom में मैंने बनाया हुआ था उसको आप देख सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरह की letters को हम बना सकते हैं बच्चों को month के नाम बताने के लिए और बच्चों को आसानी से जब बार बार देखते हैं इन month के नाम और days के नाम उन्हें अच्छे से learn हो जाते हैं फ्रेंड्स उसके बाद देख सकते हैं ये paper mask मैंने बनाये हैं और ये बहुत ही helpful रहते हैं हमें किसी भी story को बताने के लिए explain करने के लिए क्योंकि इनको देखकर बच्चे अपनी पूरे जो senses हैं उनका use करते हैं इन mask थे through stories को सुनने के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा helpful है ये भी कहा जाता है कि कि किसी चीज़ को सीखने में हम अपनी ज़्यादा senses का use करते हैं वो चीज़ हमें उतने ही easily learn हो जाती है फ्रेंड्स उसके बाद देख सकते हैं कुछ ऐसे tlms भी हैं जिनको मैंने book form में convert किया है या आप ये कह सकते हैं कि जादा तर जो tlms हैं उनको मैंने book form में ही रखा है क्योंकि इनको carry करने में भी बहुत आसानी होती है और दूसरी बात ये है कि जिस इलाके में मैं teacher हूँ वहाँ पर कुछ ऐसा रहता है कि वो तराई का इलाका है और बाड वगएरा आती रहती है जिसकी वज़े से सीलन जो है पांच-छे मैने रहती है और इसकी वज़े से जो भी चार्ट वगएरा वाल पर हैंक किये जाते हैं वो waste हो जाते हैं या खराब हो जाते हैं जब पढ़ने आते हैं तो उनके साथ इनको भी रीड करते हैं क्योंकि जादतर जो भी TLM साफ यहां पे देख रहे हैं यह सभी मैंने बच्चों की लाइब्रेरी में हैंक किये हुए हैं और बच्चे इन्हें अपनी मन पसंद बुक्स के साथ इनको भी देखते रहते हैं या माउस और लॉयन की स्टोरी को डिस्प्ले किया गया है और इसको मैंने प्रेजेंट भी किया था तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने इसको बनाया है और सारी एक्सरसाइज को लास्ट में दिया हुआ है बच्चों को तो इसको भी मैंने यहां पे हैंग किया हुआ है इ बच्चों को इसको sequence में लगाना रहता है तो अगर उन्हें याद होगा तो वह sequence में इसको लगा सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं place value को सिखाने के लिए इस तरह का TLM ready किया गया है यह beads और wire की help से ready किया गया है next हम देखेंगे जो हमारा English का यह TLM है जिसमें is MR का use हम किन-किन subjects के साथ करते हैं इसको differentiate करने के लिए कुछ sticks ready करी गई है और उनको जो है अलग-अलग pots में insert करना रहता है तो इस तरह से बच्चे सीखते हैं इसके बाद देखिए व्रक्षों से हमें क्या-क्या मिलता है पेड हमें क्या देते हैं इन चीज तो इस तरह से इसको ready किया गया है तो फ्रेंट्स यह छोटा सा TLM fair जिसको मैंने मेरे स्टाफ ने और मेरे बच्चों ने मिलकर decorate किया है और इसमें उन्होंने बहुत ही जादा enjoy किया है और जो बच्चों की parents हैं उन्होंने भी इसमें पूरा सायोग दिया है और इसको देख मेरी good wishes हैं और मैं उमीद करती हूं कि मेरे बच्चे बहुत आगे जाएं आगे बहुत कुछ करें और इसी के साथ इसी आशा के साथ मैं यह वीडियो यहीं पर end करती हूं उमीद करती हूं कि आप लोगों को भी यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी अगर आपने इससे थ चैनल पर नए हैं वीडियो को फर्स टाइम वाच कर रहे हैं तो वीडियो को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें थैंक्स फर वाचिंग फ्रेंड्स बाई टेक केर लव यू अल